दुनिया में सुंदर महिला के पिता वुडरो वे वुडरो वे द्वारा निर्धारित सुंदर महिला का मानक, सुंदर महिला के मानक में तैंतीस शर्तें हैं। एक महिला जो सभी शर्तों को पूरा करती है, वो एक सुंदर महिला है। एक, ऊंचाई एक दशमलव छह चार मीटर और एक दशमलव सात शून्य मीटर के बीच है। दो, वज़न 50 किलोग्राम और 60 किलोग्राम के बीच है। तीन, स्तन का आकार सी और ए के बीच है। चार, कान और चेहरे के बीच का कोण 170 डिग्री और 175 डिग्री के बीच है। पाँच, ठोड़ी के दोनों किनारों के बीच का कोण 100 डिग्री और 115 डिग्री के बीच है। छह, चेहरे पर तिल का आकार शून्य मिलीमीटर और शून्य दशमलव पाँच मिलीमीटर के बीच है। सात, आंख की चौड़ाई एक सेंटीमीटर और एक दशमलव एक सेंटीमीटर के बीच है। आठ, आंख के ऊपरी छोर पर तीन मिलीमीटर से ऊपर कोई अवतल रेखा नहीं है। नौ, आंख के ऊपरी छोर से भान तक की दूरी आंख की चौड़ाई से एक मिलीमीटर और दो मिलीमीटर के बीच बड़ी है। दस, भान पाँच डिग्री और दस डिग्री के बीच ऊपर की ओर झुकाव। ग्यारह, दो आंखों के बीच की दूरी एक आंख की लंबाई से तीन मिलीमीटर और छह मिलीमीटर के बीच बड़ी है। बारह, नाक की चौड़ाई एक आंख की लंबाई से तीन मिलीमीटर और छह मिलीमीटर के बीच बड़ी है। तेरह, मुंह की चौड़ाई दो आयरिस के बीच की दूरी से शून्य मिलीमीटर और पाँच मिलीमीटर के बीच छोटी है। चौदह, निचले होंठ की मोटाई आंख की चौड़ाई से शून्य मिलीमीटर और एक मिलीमीटर के बीच बड़ी है। पंद्रह, ऊपरी होंठ निचले होंठ की तुलना में एक मिलीमीटर और तीन मिलीमीटर के बीच पतली है। सोलह, नाक के निचले छोर और ऊपरी होंठ के ऊपरी छोर के बीच ऊर्ध्वाधर दूरी निचले होंठ की मोटाई से एक मिलीमीटर और दो मिलीमीटर के बीच बड़ी है। सत्रह, निचले होंठ के निचले छोर से ठोड़ी के निचले छोर तक की दूरी निचले होंठ के निचले छोर से नाक के निचले छोर तक की दूरी से दो मिलीमीटर और पाँच मिलीमीटर के बीच छोटी है। अठारह, आंख के निचले छोर और नाक के निचले छोर के बीच की ऊर्ध्वाधर दूरी ऊपरी होंठ के ऊपरी छोर और ठोड़ी के निचले छोर के बीच ऊर्ध्वाधर दूरी से शून्य मिलीमीटर और पाँच मिलीमीटर के बीच छोटी है। उन्नीस, हेयरलाइन के ऊपरी छोर और भान के ऊपरी छोर के बीच ऊर्ध्वाधर दूरी आंख के ऊपरी छोर और नाक के निचले छोर के बीच ऊर्ध्वाधर दूरी से शून्य मिलीमीटर और पाँच मिलीमीटर के बीच छोटी है।
बीस, माथे पंद्रह डिग्री और बीस डिग्री के बीच पीछे की ओर झुकाव। इक्कीस, आंख माथे के पीछे छह मिलीमीटर और एक दशमलव दो सेंटीमीटर के बीच है। बाईस, आंख के ऊपरी छोर पर क्षैतिज रेखा और नाक का चौराहा माथे के पीछे शून्य मिलीमीटर और दो मिलीमीटर के बीच है। तेईस, आंख के निचले छोर पर क्षैतिज रेखा और नाक का चौराहा माथे के आगे दो मिलीमीटर और चार मिलीमीटर के बीच है। चौबीस, ठोड़ी एक मिलीमीटर और दो मिलीमीटर के बीच आगे की ओर फैली हुई है। पच्चीस, ठोड़ी माथे के पीछे शून्य मिलीमीटर और दो मिलीमीटर के बीच है। छब्बीस, निचले होंठ ठोड़ी के आगे चार मिलीमीटर और छह मिलीमीटर के बीच है। सत्ताईस, ऊपरी होंठ निचले होंठ के आगे दो मिलीमीटर और चार मिलीमीटर के बीच है। अट्ठाईस, मुंह दस डिग्री और पंद्रह डिग्री के बीच आगे की ओर झुकाव। उनतीस, नाक और मुंह के बीच का कोण नब्बे डिग्री और पचानवे डिग्री के बीच है। तीस, नाक मुंह के आगे एक दशमलव तीन सेंटीमीटर और एक दशमलव छह सेंटीमीटर के बीच है। इकतीस, हंसते समय उजागर हिस्से में दांत के ऊपरी छोर से ऊपर कोई गम नहीं है। बत्तीस, हंसते समय उजागर दांतों के बीच का अंतराल शून्य मिलीमीटर और शून्य दशमलव पाँच मिलीमीटर के बीच है। तैंतीस, हंसते समय उजागर दांत बड़े करीने से व्यवस्थित हैं।